Praise the Lord. हम सब खुश हैं, आनंदित हैं। हालेलुया। आइए हम प्रार्थना करते हैं इस वचन के लिए। परमेश्वर आपका धन्यवाद देते हैं। परमेश्वर आप महान हैं, महिमा और आदर के योग्य आप हैं। परमेश्वर आप जैसा कोई नहीं। परमेश्वर वचन कहता है परमेश्वर कि आपकी उपस्थिति का आशीष परमेश्वर हमारे जीवन में अद्भुत सुख देता है और हमें शक्ति देता है। परमेश्वर यीशु दया कर, दया कर, इस कलीसिया पर दया कर। आए हुए हर भाई बहन के लिए आशीष मांगता हूँ, बुद्धि ज्ञान और समझ मांगता हूँ परमेश्वर। अब आपकी उपस्थिति का आशीष सबको दे परमेश्वर। सब तेरी बुद्धि से, तेरे आशीष से, तेरी उपस्थिति से, तेरी आत्मा की अगुवाई में चले परमेश्वर, ताकि ये वचन जो तूने मुझे दिया है इनके जीवन को अद्भुत बदल दे परमेश्वर। यस लॉर्ड, आज यहां से कोई खाली हाथ ना जाए। सुनने वालों के लिए आशीष मांगता हूं। जब आप सुन रहे हैं तो विश्वास के संग इस वचन को ग्रहण करिए और मैं विश्वास करता हूं आपका जीवन परमेश्वर बदलेगा। येशू मसीह के नाम से मांगते हैं, धन्यवाद देते हैं। हम रिलीज करते हैं यीशु की चंगाई को। धन्यवाद। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की। हम सब कहेंगे जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए। कोई बोलेगा हालेलुया, आमीन, आमीन, आमीन। येशू मसीह जब स्वर्ग गए थे धरती से तो क्या देकर गए? वो क्या देकर गए थे? येशू मसीह जब धरती से स्वर्ग गए, जब स्वर्ग उठा लिए गए तो क्या दिया था उन्होंने अपने चेलों को? पवित्र आत्मा तो, पवित्र आत्मा तो बाद में आया। क्या दिया? आशा दी। क्या दिया? आशा दी कि मैं जा रहा हूं और मैं फिर आऊंगा। Praise the Lord. Hello, क्या देकर गए? एक आशा कि मैं जा रहा हूं और फिर मैं वापस आऊंगा तुम्हें लेने के लिए। एक आशा हमारे जीवन को हिम्मत देती है, एक आशा हमारे जीवन को सुख देती है। हालेलुया। डर, सताव, मुसीबत, खुदकुशी करने का एहसास, ये कब आता है? जब हमारे पास आशा नहीं होती। कब होता है? कब हम दुखी होते हैं, कब हम विपत्तियों में पड़ते हैं, कब हम डर जाते हैं, कब हम रोते हैं, कब हम बिलखते हैं, कब हम मदद के लिए पुकारते हैं? जब हमारे पास आशा नहीं होती है। लेकिन जब हमारे पास आशा होती है मेरे भाई मेरी बहन, तो ये दुख, ये डर, ये सताव, ये विपत्ति हमें पीछे नहीं करती है, हमें रोक नहीं सकती है, हमारा आनंद नहीं छीन सकती है, हमारी शांति नहीं छीन सकती है, क्योंकि वो विपत्ति जो हमारे सामने खड़ी है उससे बड़ी आशा है हमारे पास। Praise the Lord. हमें यीशु मसीह आशा देकर गया है। अगर उस आशा को हम थाम के रखेंगे, क्योंकि वो आने वाला है। कितने लोग विश्वास करते हैं कि वो आने वाला है?
कितने लोग उसकी राह देख रहे हैं? Praise the Lord. अगर आप उसकी राह देख रहे हैं मेरे भाई, तो मैं आपको सच कहता हूं कि आप परमेश्वर के सामर्थ्य के अनुसार जी रहे हैं। अगर आप उसकी राह देख रहे हैं तो ये छोटी-छोटी चीजें आपके जीवन में कुछ नहीं कर सकती हैं। अगर आप उसकी राह देख रहे हैं तो यही है कि आप उसमें बने रहेंगे। कैसे बने रहेंगे आप उसमें? आपको पता है आप प्रभु में कैसे बनना चाहिए? आप चाहते हैं, आप कैसे बने रहना चाहते हैं प्रभु में? हम कैसे बने रहें? जब हम उसकी आशा देखेंगे, जब हम उसकी राह देखेंगे। Praise the Lord. हमें आशा होती है कि आज मेरा बच्चा बड़ा होगा और वो रोटी कमाएगा और मेरा साथ देगा। Praise the Lord, hallelujah. हमें आशा होती है कि आज 20 तारीख है और 1 तारीख को पगार मिलने वाली है, और जब पगार होगी तो कर्जे निकल जाएंगे, राशन आ जाएगा और हाथ में पैसे आएंगे। ये आशा हमारे साथ होती है। आशा होती है कि मेरा धंधा चलेगा तो अद्भुत आशीष मिलेगा, मेरे कर्जों से मुझे मुक्ति मिलेगी। आशा होती है कि मेरी बच्ची की शादी होगी तो अद्भुत आशीष होगा और अच्छा दामाद मिलेगा। आशा हम दुनियावी चीजों पर रखते हैं, हम उन सांसारिक चीजों पर रखते हैं, लेकिन हमारी आशा इन सब सांसारिक चीजों से ऊपर है। क्योंकि जिस धंधे पर आप आशा रखते हैं, हो सकता है वो आपका धंधा बंद हो जाए। जिस नौकरी पर आशा रखते हैं, हो सकता है आपकी नौकरी चली जाए। जिस भाई पर, जिस बहन पर, जिस, जिस रिश्तेदार पर आप आशा रखते हैं, हो सकता है वो आपका रिश्तेदार, आपका भाई, आपका बहन मुकर जाए, आपकी सेवा ना कर पाए, आपकी हेल्प ना कर पाए। लेकिन जब अगर आपने यीशु मसीह पर आशा रखी है मेरे भाई, मेरी बहन, वो कभी नहीं मुकरेगा, वो अपनी बात से कभी नहीं टलेगा। उसका कहना अमिट है, उसके वचन स्थिर हैं। हालेलुया। इसलिए जब हम आशा यीशु पर रखते हैं, जब हम आशा उसके आने पर रखते हैं, तो हम अपने आप को पवित्र रखते हैं कि उसकी पवित्रता हमारे अंदर बनी रहे। वो आएगा किसको लेने के लिए? अपनी दुल्हन को। वो आएगा किसको लेने के लिए? हमको। तो जो उसने हमको दिया है, अपनी पवित्रता हमें दी है, अपनी निष्कलंकता हमें दी है, निर्दोषता हमको दी है, हमें उसको संभाल के रखना है। हालेलुया। उसकी आत्मा हमें दी है, उसकी आत्मा के अगुवाई में हम अपने जीवन को गुजारना है। हालेलुया। आशा जो जीवित है, हमारी आशा मरी नहीं हुई है। Praise the Lord, praise the Lord. आपकी और मेरी आशा कौन सी है? जीवित है। वो आने वाला है और वो आशा कहती है कि हमें इंतजार करना है। वो आशा कहती है कि मेरा यीशु सच्चा है। Praise the Lord, hallelujah. आइए एक वचन पढ़ेंगे, पहला पतरस का तीसरे से पांच तक हम वचन पढ़ेंगे और ध्यान से समझेंगे। ये वचन आपके जीवन को बदल देगा। ये वचन उस आशा की शक्ति को आपके जीवन में आज लेकर आएगा।
आप इस आशा की शक्ति को जानेंगे। हालेलुया। ये वचन आपको जीवन में अद्भुत आशीष देगा, इसलिए विश्वास करिए। पहला पतरस तीन से पांच, पहला मैं आपके लिए पढ़ता हूं, उसके बाद हमारी बच्ची पढ़ेगी। हालेलुया। हमारे प्रभु यीशु मसीह के पिता परमेश्वर की स्तुति हो। कहिए स्तुति हो, स्तुति हो, परमेश्वर की स्तुति हो, परमेश्वर की प्रशंसा हो। Praise the Lord. हमारी स्तुति करना, परमेश्वर की प्रशंसा करना हमारी शक्ति है। आप नहीं जानते, कभी भी मुसीबत हो, लिख लीजिए, कभी भी दुख हो, कभी भी कोई संकट आ जाए, कभी भी आप सोच नहीं पाए कि क्या मैं करूं, मैं डिसीजन कौन सा लूं, स्तुति आराधना गाने लगी है, स्तुति आराधना गाने लगी है मेरे भाई मेरी बहन। परमेश्वर आपको बुद्धि देगा, परमेश्वर आपको उपाय देगा, परमेश्वर आपको शक्ति देगा, परमेश्वर आपको बताएगा कि मैं तुझ में हूं, मैं तुझ में हूं। वो एहसास दिलाएगा, वो कहेगा कि मेरे बच्चे अपने अंदर देख, मैं तुझ में बैठा हूं, तू निराश मत हो, तू निराश मत हो, क्योंकि मैंने तुझे आशा दी है, मैंने तुझे अपना पुत्र दिया है, मैंने तुझे जीवन दिया है, मैंने तुझे ज्योति दी है। तू निराश मत हो, क्योंकि मैं तेरे साथ हूं, मैं तेरी ज्योति हूं, मैं तेरी स्तुति का कारण हूं। Hallelujah, praise the Lord. तो क्या कहता है? हमारे प्रभु यीशु मसीह के पिता परमेश्वर की स्तुति हो, जिसने यीशु मसीह के मृतकों में से जिला उठाने के द्वारा अपनी अपार दया के अनुसार एक जीवित आशा के लिए हमें नया जन्म दिया है। आमीन, हालेलुया। जोर से तालियां बजाइए मेरे भाई। आपको नया जन्म क्यों दिया गया है? ताकि वो जीवित आशा आपको मिले। आपको नया जन्म क्यों दिया है? ताकि जीवित आशा आपको मिले। वो जीवित आशा के लिए हमको नया जन्म दिया गया है कि उस उत्तराधिकार को प्राप्त करें जो अविनाशी, निष्कलंक और अमिट है और तुम्हारे लिए स्वर्ग में सुरक्षित है। आमीन, हालेलुया। क्यों हमें नया जन्म दिया है? क्यों उसने हमें चुना है? क्यों हमें आशा दी है? ताकि स्वर्ग में हमारा कोई इंतजार कर रहा है। हालेलुया। स्वर्ग में हमारे लिए उत्तराधिकार रखा गया है और वो उत्तराधिकार क्या है? अविनाशी है, अमिट है, ना मिटने वाला है। हालेलुया। और निष्कलंक है। Praise the Lord, hallelujah. यह हमारे पास क्या है? यह हमारे पास क्या है? कुछ भी नहीं। अगर मेरा मकान है, अगर मेरे पास कोई है तो उसमें भी दोष है। मेरे पास यहां पर कोई चीज पवित्र नहीं है, मेरे पास यहां पर कोई ऐसी चीज नहीं है जो अमिट है।
जो अविनाशी है। है आपके पास ऐसी कोई चीज जिसका विनाश नहीं हो सकता, जो मिट नहीं सकती? कोई है ऐसी चीज आपके पास? कोई है ऐसी चीज किसी भी उद्योगपति के पास जो यहां पर है, जो संसार का सबसे बड़ा व्यक्ति है, उसके पास कोई ऐसी चीज है जो अविनाशी है या अमिट है? नहीं, उसके पास कोई ऐसी चीज नहीं है जो अविनाशी है, जो मिट नहीं सकती है। लेकिन मेरे पास है, मेरे पास है। बोलिए हमारे पास है, बोलिए हमारे पास है वो उत्तराधिकार जो स्वर्ग में रखा है, वो उत्तराधिकार जो यीशु ने दिया है, वो उत्तराधिकार जो परमेश्वर का पुत्र कहलाने के लिए मुझे मिला है, वो है अविनाशी, वो है अमिट, वो है निष्कलंक। Praise the Lord. तो हमें नया जन्म क्यों दिया गया है? हमें नया जन्म क्यों दिया गया है मेरी बच्ची? ताकि हम उस जीवित आशा के साथ इस संसार में रहें। Hallelujah, प्रेज द लॉर्ड। और इस संसार में रहते हुए हम उस उत्तराधिकार को देखें जो स्वर्ग में रखा गया है। और आपको पता है, आपको जो उत्तराधिकार स्वर्ग में दिया गया है, अविनाशी, निष्कलंक और अमिट, प्रेज द लॉर्ड, उसके लिए आपको जीवित आशा अपने संग रखते हुए इस धरती पर रखना है। और क्या कहता है पांचवां वचन? तुम्हारी रक्षा परमेश्वर के सामर्थ्य के द्वारा विश्वास से उस उद्धार के लिए की जाती है जो अंतिम समय में प्रकट होने पर है। पता है, धरती पर अगर आपके पास जीवित आशा है, अगर आप जीवित आशा के संग जी रहे हैं, अगर आप उस पर उम्मीद लगाए हुए हैं, अगर आप उस परमेश्वर पर विश्वास करते हैं, तो आपकी रक्षा कौन कर रहा है पता है? हालेलुया। कौन आपकी रक्षा कर रहा है? देखो कौन है। प्रेज द लॉर्ड। परमेश्वर का सामर्थ। Praise the Lord. कौन कर रहा है आपका साम, आपकी रक्षा कौन कर रहा है धरती पर? हेलो, कौन कर रहा है आपकी रक्षा धरती पर? परमेश्वर का सामर्थ। पांचवां दोबारा पढ़ो।
जिनकी रक्षा परमेश्वर की सामर्थ से विश्वास के द्वारा उस उद्धार के लिए जो आने वाले समय में प्रकट होने वाली है की जाती है।
आमीन। बोलिए मेरी रक्षा, एक साथ बोलिए मेरी रक्षा परमेश्वर के सामर्थ्य के द्वारा
मेरी रक्षा परमेश्वर के सामर्थ।
इस धरती पर होती है। आमीन। आप समझते हैं कि आप काम करते हैं तो आपको आशीष मिलता है। अरे मेरे भाई, आप जब चलते हैं ना तो परमेश्वर के दूत आपके साथ चलते हैं।
जब आपने उस पर जीवित आशा रखी हुई है कि मेरा यीशु आने वाला है, मेरा प्रभु आने वाला है और वो मुझको लेके जाने वाला है, मैं आपको चैलेंज करता हूं, मैं आपको उत्साहित करता हूं कि परमेश्वर का सामर्थ हर पल आपको घेरे रहता है, क्योंकि वो जो परमेश्वर का सामर्थ है वो आपको ऊंचा उठा, ऊपर उठाने के लिए, ताकि वो उद्धार के लिए, आपकी रक्षा के लिए रखा हुआ है। हेलो, आप नहीं जानते आप कौन हैं, आप नहीं जानते मेरी भाई मेरी बहन आप कौन हैं। हम सुबह नौ बजे आने के लिए सोचते हैं, अरे सुबह नौ बजे जाना है यार, अरे सुबह ग्यारह बजे जाना है, अरे सुबह डेढ़ बजे जाना है। मेरे भाई आप नहीं जानते आप क्या पा रहे हैं, आपको क्या दे रहा है। हर पल परमेश्वर का सामर्थ आपकी रक्षा कर रहा है, हर पल, हर पल। आप क्या थे? कभी आपने सोचा मैं क्या था? तब आप उस पवित्रता की शक्ति को जानेंगे, तब आप उस निष्कलंकता की शक्ति को जानेंगे कि आप क्या थे। प्रॉब्लम क्या है कि आप सोचते हैं कि मैं अभी भी वहीं पर हूं, वही हूं, क्योंकि वही संसार देख रहा हूं, वही पाप देख रहा हूं। लेकिन आप क्या थे? इसका अठारह पढ़ो बेटा, पहले का अठारह, पहला पतरस एक का अठारह।
क्योंकि तुम जानते हो कि तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादों से चला आता है, उससे तुम्हारा छुटकारा चांदी सोने अर्थात नाशवान वस्तुओं के द्वारा नहीं हुआ।
हाँ, क्योंकि तुम जानते हो। कितने लोग जानते हैं? अगर आप नहीं जानते हैं तो आप बहुत ही बेट, बेटा आप बहुत ही एक ऐसे इंसान हैं जो आप यीशु मसीह की कदर को नहीं जानते, उसकी कीमत को नहीं जानते। अगर आप नहीं जानते कि आप कौन हैं, क्योंकि तुम जानते हो कि तुम्हारा निकम्मा चाल चलन, हमारे पास क्या था पहले? निकम्मा चाल चलन, किसी के काम नहीं आने वाला, स्वार्थी, लालच, मेरा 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 अच्छा हो जाए, मेरे परिवार का अच्छा हो जाए, निकम्मा चाल चलन जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है, उसकी कोई भी अहमियत नहीं है। निकम्मा चाल चलन जो बाप दादाओं से चला आता है, उससे तुम्हारा छुटकारा चांदी और सोने से, अर्थात नाशवान वस्तुओं से नहीं हुआ है। उन्नीसवां, नाशवान वस्तुओं से आपका छुटकारा नहीं हुआ है। आप जो छुटकारे के बैठे हुए हैं, आप जो छुटकारा लेके बैठे हुए हैं, आप जो आशीष लेकर बैठे हैं, वो कैसे हुआ है? कि कोई तो है जो आपके लिए मरा, कोई तो है जिसने दाम चुकाया आपके लिए।
कोई है जिसने आपके लिए और मेरे लिए दाम चुकाया है, क्योंकि हमने तो पाप किया था। सजा किसने भोगी? सजा किसने भोगी? कोई तो है, कोई तो है जिसने मेरे और आपके लिए सजा भोगी, दाम चुकाया। कौन है वो? आमीन। जोर से तालियां बजाइए, हालेलुया। तो हमारा छुटकारा सोने और चांदी से नहीं, पर निर्दोष और निष्कलंक मेमने अर्थात यीशु के बहुमूल्य लहू के द्वारा हुआ है। आमीन। आपके जो पाप थे ना, वो यीशु मसीह के लहू के द्वारा धुल गए। आपकी जो गलत सोच थी ना, वो यीशु मसीह के लहू के द्वारा शुद्ध हो गई, निकल गई आपके अंदर से अपवित्रता। Praise the Lord. क्या थे आपके पास? निकम्मा चाल चलन। क्या थे हम? अपराधी, व्यभिचारी, दुष्टता भरी हुई थी। लेकिन यीशु ने अपने बहुमूल्य और निर्दोष लहू को बहाकर हमें शुद्ध किया और पवित्र किया और हमें इस योग्य बनाया कि हम प्रभु को जान सकें। हालेलुया। आप नहीं जानते भैया, आपने सिर्फ इच्छा जाहिर की, आपने सिर्फ घुटने टेके, आपने सिर्फ पश्चाताप किया और अंदर से आप धुल गए। आपको पता ही नहीं चला, आपको पता ही नहीं चला। प्रभु अंदर काम कर रहा है इस समय, आपको पता नहीं है। इसलिए मेरे भाई मेरी बहन, कलीसिया में जब आप विश्वास के संग आते हैं, कलीसिया में जब आप विश्वास के संग वचन को सुनते हैं, तो वो वचन आपके अंदर जाके काम करता है, आपको बदलता है, आपके स्वरूप को बदलता है, आपके विचारों को बदलता है, आपके जीवन को बदलता है और अंदर से अंधकार दूर करके अपनी ज्योति डालता है। हेलो, इसलिए ध्यान से वचन को सुनिए, ध्यान से वचन को ग्रहण करिए, इधर उधर मत देखिए। सारे वायरस जो आपके अंदर है ना, वो खत्म हो जाएंगे, घुल जाएंगे।
सिर्फ विश्वास के संग उस वचन को लीजिए, विश्वास के संग वचन को लीजिए। आपकी हर कमी घटी, आपकी विपत्ति, आपकी मुसीबत परमेश्वर दूर करेगा मेरे भाई मेरी बहन। हालेलुया। क्योंकि वो है इसीलिए उसको आनंद आता है आपको फल देने में। रोमियो पंद्रह का आठ क्या कहता है? हेलो, यूहन्ना पंद्रह का आठ, कि उसको आनंद आता है आपको फल देने में। Hallelujah,
hallelujah.
Praise the Lord. इसलिए मेरे भाई, जब हमने उद्धार, जब हमने आशीष उस बहुमूल्य निर्दोष लहू से पाई है, तो हम क्या बन गए हैं? आपको पता आप क्या बन गए? पहला पतरस दो का नौ, आपको पता आप क्या बन गए? एक चुना हुआ वंश। बोलिए, मैं चुना हुआ वंश हूं। अपने गुरु गमलियल के पास भी नहीं गया, अपने दोस्तों के पास नहीं गया, पतरस के पास नहीं गया, याकूब के पास भी नहीं गया, यूहन्ना के पास भी नहीं गया। Praise the Lord. वो अरब रेगिस्तान में चला गया। वो अरब रेगिस्तान में तीन साल तक रहा। सात साल तक उसको किसी से नहीं मिला। सात साल तक पौलुस को पवित्र आत्मा गाइड करता रहा, पवित्र आत्मा प्रकाशन देता रहा। तीन साल अरब रेगिस्तान में पवित्र आत्मा ने उसको प्रकाशन दिया, तीन साल तरतुस में और एक साल अंताकिया में। सात साल पौलुस, लिखना चाहते हो आप लिख लीजिए, सात साल पौलुस पवित्र आत्मा के साथ रहा और उसे वो प्रकाशन मिला जो उनके चेलों को भी नहीं मिला था। क्यों? कैसे रहा? क्योंकि उसके पास जीवित आशा थी। Praise the Lord. उसके पास जीवित आशा थी कि यीशु आएगा, जिस काम के लिए यीशु ने मुझे भेजा है वो मुझे वो करना है। इसलिए अगर सताव आता था वो आनंद मनाता था, विपत्ति आती थी वो खुश होता था, वो भूखा रहता था। अगर दूसरा कुरिन्थियन ग्यारह और बारह पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा उसने कितने जोखिम उठाए हैं। क्यों? क्योंकि उसके पास जीवित आशा थी। आज थोड़ी सी विपत्ति, आज थोड़ा सा सताव हमें हिला देता है, हमें हिला देता है। अरे क्या होगा, क्या होगा मेरे बच्चों का, क्या होगा मेरे धंधे का, क्या होगा? Praise the Lord. वो जो क्या होगा क्या होगा एक सवाल आपके अंदर आता है, उस सवाल का एक ही जवाब है कि यीशु आएगा और मुझे लेकर जाएगा।
Praise the Lord. अगर आपके पास आशा रहेगी, अगर आप यीशु मसीह की राह रोज देख रहे हैं, मैं आपको सच कह रहा हूं, आपको अपने जिंदगी जीने का तरीका बता रहा हूं। अगर आप यीशु की आशा रोज देख रहे हैं, आने की आशा, आने की राह अगर यीशु मसीह की आप रोज देख रहे हैं, आपसे कभी पाप नहीं होगा। नंबर पहला, आपसे कभी पाप नहीं होगा। और दूसरा, आप मायूस नहीं होंगे। आप मायूस नहीं होंगे, आप डरेंगे नहीं, क्योंकि मेरा प्रभु आने वाला है और वो मुझे लेकर जाने वाला है। हालेलुया। इसलिए इस जीवित आशा को, इस आशा को अपने अंदर जीवित रखिए। और जब वो आशा आपके अंदर जीवित रहेगी मेरे भाई, वचन कहता है पहला पतरस एक का पांच कि परमेश्वर का सामर्थ आपकी रक्षा करेगा। परमेश्वर का सामर्थ आपके, आपके रोजी रोटी को, आपके खाने पीने को, आपकी कमी घटी को देखेगा परमेश्वर का सामर्थ। जब आप परमेश्वर की राह देखेंगे, जब आप परमेश्वर के वचन पे चलेंगे, जब आप परमेश्वर के अनुसार जीवन बिताएंगे, जब आप विपत्ति में भी आनंद उठाएंगे और परमेश्वर में मगन होंगे। मैं आपको सच कह रहा हूं, मैं आपको उत्साहित कर रहा हूं। हालेलुया। जिनको नींद आ रही है अपनी अपनी आंखें धो लीजिए। Praise the Lord. जिनको नींद आ रही है गाल पे थप्पड़ मारी है, अपना आप अपने आप मारी है, नींद चली जाएगी। Hallelujah, praise the Lord. लेकिन वो जीवित आशा हमारे अंदर रहनी चाहिए। Praise the Lord. मूसा का नाम तो आपने सुना है। मूसा के अंदर वो जीवित आशा थी और वो कहता था, परमेश्वर जब तक तू नहीं जाएगा मैं नहीं जाऊंगा। निर्गमन तैंतीस का पंद्रह, निर्गमन तैंतीस का पंद्रह। Praise the Lord. क्या कहता है? क्या हम कहते हैं, क्या हम कहते हैं कि परमेश्वर हर पल तेरी उपस्थिति को मैं महसूस करना चाहता हूं? कभी आपने ऐसी प्रार्थना की है? प्रभु मैं हर पल तुझे चाहती हूं, हर पल मैं चाहती हूं कि मैं तुझे महसूस करूं, हर पल मैं चाहता हूं कि मैं तुझे महसूस करूं। मूसा क्या कहता है? उसने उससे कहा, यदि तू आप ना चले मेरे साथ तो हमें यहां से आगे मत ले जा।
मूसा कहता है मुझे उन्नति नहीं चाहिए, मुझे आगे नहीं बढ़ना है, मुझे सुख नहीं चाहिए, मेरा सुख तू है परमेश्वर, मेरा सुख तू है। अगर तू मेरे साथ नहीं है मुझे आगे नहीं जाना, नहीं जाना, नहीं जाना है। क्योंकि उसने जान लिया था, उसने उसकी उपस्थिति को पहचान लिया था, उसने उस सुख को, सुख का अनुभव कर लिया था जो परमेश्वर का था। Hallelujah, praise the Lord. आपको पता है परमेश्वर जब आप जब परमेश्वर के भय में रहते हैं तो परमेश्वर आपको क्या देता है पता है? जानना चाहेंगे? जब परमेश्वर का भय आपके संग होता है आपको क्या मिलता है? भजन संहिता 25 का 12, भजन संहिता 25 का 12।
वह कौन है जो यहोवा का भय मानता है?
हाँ,
यहोवा उसको उसी मार्ग पर जिससे वह प्रसन्न होता है चलाएगा।
आमीन, Hallelujah, praise the Lord.
आमीन।
क्या कहता है? वो कौन है? देखिए मैं आपको मेरी Bible से पढ़ के बताता हूं, बड़ा अच्छा मेरी Bible में लिखा हुआ है। हालेलुया, 25 का 12 सबने निकाल लिया? भजन संहिता 25 का 12। वो कौन है जो यहोवा का भय मानता है? उसे यहोवा उस मार्ग की शिक्षा देगा जो उसे चुनना चाहिए। कई बार हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं ना, हम क्या करें, ये करें कि ये करें, इस मार्ग पर चलें फायदा होगा या उस मार्ग पर चलें, होता कि नहीं होता? हमारे जीवन में कई चुनाव आते हैं कि नहीं आते, हम क्या करें? हर मोड़ पर एक चुनाव होता है। अगर परमेश्वर का भय आपके अंदर है मेरी बहन, मेरी बहन, तो परमेश्वर आपको वो बुद्धि देगा कि आप कौन सा मार्ग चुने, आपको किस मार्ग पे चलना चाहिए आपको बताएगा। जब हम परमेश्वर के भय में अपने जीवन को गुजारेंगे, जब हम परमेश्वर से डर के हर काम करेंगे, जब हम परमेश्वर की उपस्थिति अपने जीवन में पहला स्थान रखेंगे। मैं आपको सच कहता हूं, चैलेंज करता हूं, आपको हर मुश्किल, आपको कभी भी मुश्किल नहीं आएगी। आपको हर मोड़ पर अगर आप खड़े हो जाएंगे आपको आंसर मिलेगा कि तुझे क्या करना चाहिए, अगर परमेश्वर का भय आपके अंदर है तो।
अब सोचिए कि आपने आज तक हर मार्ग अच्छा चुना है, कई मार्ग में फेल हो गए होंगे आप। अगर आपने हर मार्ग आपका अच्छा होता तो आज आप कहीं और होते। हमारे हर चुने हुए मार्ग अच्छे नहीं थे, इसलिए हम फेल हुए। लेकिन अब यीशु हमारे साथ है, परमेश्वर हमारे साथ है, और वचन कहता है कि अगर हम उसके भय में अपने जीवन को गुजारेंगे तो वो हमें बताएगा कि हमें कौन से मार्ग पर चलना चाहिए। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए वो कहता है कि वो जो जीवित आशा परमेश्वर ने आपको दी है, जब आपको नया जन्म मिला, वो जीवित आशा अगर आप उस जीवित आशा के संग अपने जीवन को गुजारेंगे, वो जीवित आशा अगर आप अपने अंदर रखेंगे मेरे भाई मेरी बहन, आपका आनंद कभी नहीं जाएगा, आपको निराशा कभी नहीं होगी, आपके जीवन में डर कभी नहीं आएगा। और जब परमेश्वर का भय आपके अंदर होगा, एक नई ज्योति, एक नया आनंद, एक नई उपस्थिति परमेश्वर की आप हर पल महसूस करेंगे। हालेलुया, आमीन, आमीन, हालेलुया। इसलिए आज से आशा मत छोड़िए, यीशु आने वाला है। हर पल इंतजार करिए प्रभु का। और मैं आपको सच बता रहा हूं, अंतिम समय चल रहा है, यीशु कभी भी आ सकता है। इसलिए ये मत सोचिए कि अरे कल प्रार्थना कर लेंगे, अरे कल हम माफी मांग लेंगे, कल हम पश्चाताप कर लेंगे। नहीं, हमें कोई ऐसा काम नहीं करना जो परमेश्वर की दृष्टि में गलत है। हमें कोई ऐसा विचार भी नहीं लाना जो परमेश्वर की दृष्टि में गलत है। Praise the Lord. कभी भी प्रभु आ सकता है, हो सकता है हमें माफी मांगने का समय ना मिले। कभी भी किसी भी पल यीशु आ सकता है। हमें अपने आप को तैयार रखना है और हमारे संग क्या होना चाहिए? जीवित आशा। बोलिए जीवित आशा। मेरे पास जीवित आशा है। हालेलुया। मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा होगा। जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए।